गुड मॉर्निंग बच्चों जनाप कुद्बुद्दीन मौलिम बोईस प्राइमरी स्कूल में ओनलाइन शिक्षण में आपका स्वागत है बच्चों प्रथम सत्र में हम कक्षाचार में हिंदी विशय का अभ्यास करेंगे बच्चों हम हिंदी वर्णमाला के स्वर और से अहद तक शिक्ष चुके हैं और आप जानते हैं हिंदी विशय के अभ्यास करने के लिए वर्णमाला के स्वर शिक्षना बहुत जरूरी है तो बच्चों आज हम हिंदी विशय में वर्णमाला स्वर पार्ट एक का अभ्यास करेंगे यहां चित्र और शब्द दिये गए हैं तो देखिए बच्चों और शुरुआत करते हैं हम और शब्द से और से अजगर देखिए यहां चित्र गुजरातिमा अजगर के वाए बराबर आगे देखिए आ, आ से आम, आ से आम, आम गुजरातिमा अजगर के वाए केरी बराबर देखिए आगे ई, ई से कोंचा शब्द है इमारत, गुजरातिमा इमारत बराबर ई से इमारत, गुजरातिमा पन आपने इमारत के शुँ आगे देखिए ई, ई से इक, ईक बुजरातिमा इमारत शुके वाए शेरडी चित्र दिया है यहाँ पर, ई से इक, इक एटले शेरडी आगे उ से उल्लू, उल्लू यानी खुवड, उ से उल्लू, गुजरातिमा इमारत शुके शुके शु, खुवड आगे देखिए बच्चो, उ से उन, गुजरातिमा पने इमारत शुके शु, उन उ से उन, गुजरातिमा पन उन केह माए रूसे रुशी गुजरातीमापणे ने रुशी केवा है ध्यान दीजे बच्चो शिरो रेखा का भी ध्यान रखना है आपको रूसे रुशे शब्द बनेगा गुजरातीमापणे ने रुशी केवा है ए से एड़ी यहाँ चित्र दिया गया है और खुचराती में उसे क्या कहेंगे एड़ी आगे देखिए ऐसे एनक ऐसे कौन सा शब्दा एनक एनक यानि चश्मा खुचराती मायने शूं कई शूं चश्मा ओ से ओखली हिंदी में ओखली और गुचराती मां खांड़ी ओ से औरत औरत यानि स्त्री हिंदी में औरत गुचराती मां स्त्री अम आगे कौन समण है अम से अंगूर अंगूर एटले गुचराती मायने शूं कई शूं अपने द्राक्ष आगे अह, अह से कौन सा शब्द है नमह अ से नमह देखिए बच्चों हमने स्वर पहले शिके हैं यहाँ पढ़िए अ, आ, इ, इ, उ, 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 रू, ए, अ, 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 आ से अजगर, आ से आम, ई से इमारत, ई से एक, उ से उल्लू, उ से उन, रू से रुशी, ए से एडी, ए से आइनक ओ से ओ उखली, अ से आउरत, अम से अंगूर, और अह से नम, ठीक है बच्चों, तो आपको गुरू कारिया में पांच बार शब्द लिखने हैं आपकी हिंदी की नौट बुक में पांच बार यह शब्द आपको गुरू कारिया में लिखने हैं तो बच्चों हम आग एक वीडियो में दूसरा नया चैप्टर सिखेंगे तेंग क्यू